अब जो लोग ऐसा करते हैं वो किसी पर्टिकुलर धर्म से, किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी से आते हैं तो आते हैं, इसमें हम फैक्ट्स को चेंज नहीं कर सकते। वो मुस्लिम थे तो थे। ऐसे तो हिंदू धर्म में भी बहुत सारी फिल्में और वेब सीरीज बनी हैं। हाल ही में एक बंदा नाम की आ रही है जो आसाराम के ऊपर बनी हुई है, और इससे पहले आश्रम भी आई हुई है, उसमें बाबाओं को जिस तरह से दिखाया गया है। So the Kerala story super hit हो चुकी है। फिल्म तीन दिनों में ही प्रॉफिट में है। वीकेंड का कलेक्शन फिल्म का 35 करोड़ प्लस का आया है, जो सच में बहुत ज़्यादा क्रेजी नंबर्स है, क्योंकि फिल्म में कोई भी मेन स्ट्रीम एक्टर नहीं था, ना कोई बड़ा डायरेक्टर प्रोड्यूसर था। फिल्म अपने कंटेंट के दम पर एक कलेक्शन निकाल कर ला रही है, जो सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छे नंबर्स है। वीकेंड कलेक्शन 35 करोड़ होने के बाद पहले मंडे को कितना भी बड़ा सुपरस्टार क्यों ना हो, फिल्म का कलेक्शन डेफिनेटली गिरता है। लेकिन जिस फिल्म के साथ पब्लिक का सपोर्ट होता है ना, उस पर यह बात अप्लाई नहीं होती है। Kerala Story ने मंडे को 10 करोड़ प्लस का बिजनेस किया वर्किंग डे रहते हुए, जो सच में बहुत बड़े नंबर्स है वर्किंग डे के हिसाब से। मंडे को 10 करोड़ बिजनेस करने के बाद ये फिल्म ट्यूसडे को भी ये नंबर्स को कंटिन्यू करती है और 11 करोड़ प्लस का बिजनेस करती है। इस तरह पांच दिनों में फिल्म का कलेक्शन 54 करोड़ प्लस का रहा है, जो सच में बहुत ही अच्छे नंबर है और फिल्म बहुत जल्द एक शॉर्ट ब्लॉकबस्टर कैटेगरी में आने वाली है। ये सब कलेक्शन देखकर एक बात तो पक्की है कि फिल्म को पब्लिक को बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है। लेकिन ऐसे बीच में जब ये बात सुनने को मिलती है ना कि कई सारे स्टेट्स में फिल्म को बैन कर दिया गया है, तो सच में बहुत ज़्यादा दुख होता है। हाल ही में पश्चिम बंगाल में ममता दीदी ने फिल्म को बैन कर दिया, ये बोलते हुए कि फिल्म में फिल्म को देखकर हिंसा फैल सकती है पब्लिक के बीच में। हालांकि हिंसा के नाम पर आम पब्लिक को कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। दरअसल इस फिल्म में ये बताया गया है कि कुछ केरल की लड़कियों को, हिंदू धर्म की और क्रिश्चियन धर्म की लड़कियों को कुछ लोग बहला फुसला कर प्यार के जाल में फंसा के उनका कन्वर्जन करके उनको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन आईसिस ज्वाइन करवाया गया था। अब जो लोग ऐसा करते हैं वो किसी पर्टिकुलर धर्म से, किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी से आते हैं तो आते हैं, इसमें हम फैक्ट्स को चेंज नहीं कर सकते। वो मुस्लिम थे तो थे, और इसका मतलब ये भी नहीं है कि अगर कुछ मुस्लिमों ने ऐसा किया तो सारे मुस्लिम ऐसे होते हैं। ये बात सभी लोग समझते हैं। एक पढ़ा लिखा इंसान इस बात को डेफिनेटली मानता है और समझता है इस बात को कि सब लोग वैसे नहीं होते हैं। ऐसे तो हिंदू धर्म में भी बहुत सारी फिल्में और वेब सीरीज बनी हैं। हाल ही में एक बंदा नाम की आ रही है जो आसाराम के ऊपर बनी हुई है, और इससे पहले आश्रम भी आई हुई है, उसमें बाबाओं को जिस तरह से दिखाया गया है, इसका मतलब ये तो नहीं कि उनको देखकर हिंदू धर्म वाले ये सोचते कि तो हमारे धर्म को बदनाम करने की साजिश की जा रही है। हम समझते हैं कि हाँ, हमारे धर्म में भी ऐसे लोग होते हैं, और मुस्लिम लोग भी समझते हैं कि हाँ, ऐसे लोग हमारे धर्म में मौजूद हैं। तो इसमें आम पब्लिक के बीच में अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन कुल मिला के ना ये सब राजनीति की जा रही है पॉलिटिशियन के द्वारा। ये सब एक माहौल बनाया जा रहा है कि पर्टिकुलर धर्म को टारगेट किया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है इस फिल्म में। जहां तक फिल्म को बैन करने की बात है, पश्चिम बंगाल में पूरा बैन लग चुका है, तमिलनाडु में भी एक टेम्पररी बैन लगा हुआ है। तो इन बैन का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं वो लोग चाहे इंटरनेट पे देखें चाहे कहीं और सिटी में जाके देखें, लोगों को तो मूवी ही देखनी है, क्योंकि लोगों को सच जानना है, जो ये मूवी बहुत ही ब्रूटल और रॉ तरीके से आप सबको बताती है। मैंने जब पहली बार मूवी को देखा ना, मुझे मूवी से कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं थी, लेकिन मूवी ने मुझे पूरी तरीके से शॉक कर दिया। मैं अपने आप से क्वेश्चन पूछ रहा था कि इतनी गहरी सच्चाई मुझे क्यों नहीं मालूम थी, हमारे देश में ऐसा कुछ हुआ हुआ है, मैं कैसे इन सब बातों से अनजान था। लोगों के मन में इसलिए भी मूवी को लेकर एक्साइटमेंट है कि इसमें बहुत ही गहरी सच्चाई बताई गई है जो हमको मालूम होना ज़रूरी है। तो ये फिल्म डेफिनेटली सभी को देखनी चाहिए, इनफैक्ट फैमिली वाले को तो डेफिनेटली देखनी चाहिए जिनके घर में बेटियां हैं, और सबके साथ भले आप ना देख पाओ एक साथ बैठकर, क्योंकि ये फिल्म में ऐसी बहुत सारी चीज़ें बताई गई है, दिखाई गई है जो एक बाप अपनी बेटी के साथ देख नहीं सकता, भाई बहन नहीं देख सकते। हाँ, अगर आप कुछ ज़्यादा ही ओपन माइंडेड साथ में बैठ के देख भी सकते हैं, लेकिन एक नॉर्मल इंडियन फैमिली जो होती है ना वो मैक्सिमम लोग तो नहीं देख पाएंगे। लेकिन देखो ज़रूर, भले किसी भरोसेमंद अडल्ट के साथ जाओ जिसके साथ देखने में आप कंफर्टेबल हो, उनके साथ जाओ, लेकिन मूवी को देखो ज़रूर, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवी है, बहुत ही ब्रूटल मूवी है और ऐसी मूवीज़ आगे और भी बनेगी, इसलिए इस मूवी को सपोर्ट करना ज़रूरी है। हालांकि आप लोग सपोर्ट कर रहे हो, मुझे मालूम है, फिल्म के कलेक्शन इस बात को प्रूव भी करते हैं। तो definitely must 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 watch movie. और Adah Sharma जिनका आज बर्थडे है, सबसे पहली बात तो उनको हैप्पी बर्थडे बोल देता हूं मैं। उनकी एक्टिंग भाई बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, मतलब उन्होंने ना इस किरदार को जिया है, जो विक्टिम थी उनका दर्द उनके चेहरे पे उनकी एक्टिंग में झलकता है, जो सच में देखकर आप भी फील कर पाते हो कि हाँ भाई यहाँ पर एक्टिंग नहीं चल रही है, रियल में आप उस विक्टिम को देख रहे हो। तो Adah Sharma की एक्टिंग बहुत ही ज़रा सॉलिड है। जितने भी एक्टर्स हैं ना, जितने भी विक्टिम फिल्म में दिखाए गए, सबकी एक्टिंग भाई टॉप नॉच है। ए लिस्टर्स एक्टर्स ऐसी एक्टिंग नहीं कर पाते जिन्होंने ऐसी एक्टिंग इन फिल्म में इन लड़कियों ने की है। डेफिनेटली मस्ट वॉच है, सभी के साथ देखो, रिकमेंड मैं डेफिनेटली करने वाला हूँ। तो बस यही था, मैं क्या बोलूँ इस वीडियो को, बस एक रिकमेंडेशन थी, एक रिक्वेस्ट थी कि इस फिल्म को आप देखो थिएटर्स में, डेफिनेटली मस्ट वॉच है।